नमस्कार, गुड मॉर्निंग। मुझे तो सात बजे हैं सुबह के और अप्रॉक्सीमेटली मुझे तो उठे हुए दो घंटे हो गए हैं। करीबन पाँच बजे अप्रॉक्सीमेटली मैं रोज़ जगता हूँ। रात को ग्यारह बजे तक अवेक ही होता हूँ, काम ही कर रहा होता हूँ। इस वीडियो का टाइटल है journalists who lost their jobs. दो दिन पहले की एक खबर पड़ी न्यूज़ लॉन्ड्री पर। पता लगा कि चंडीगढ़ में खासकर 22 जर्नलिस्ट एक ही न्यूज़पेपर के, या जर्नलिस्ट या स्टाफ मैं कह नहीं सकता, they lost their jobs. आज सुबह 1 जून 2020 को एक और खबर पड़ी, दिल्ली गोल्फ क्लब के 66 स्टाफ को निकाल दिया गया। इनमें से कुछ ऐसे स्टाफ भी थे जो दिल्ली गोल्फ क्लब में साठ से, सॉरी, पच्चीस से तीस साल का उनका टेन्योर हो गया था और वो काम कर रहे थे। मॉर्निंग सचिन, हाय नंदू। तो ये वीडियो मैं खासकर उन पत्रकारों के लिए बना रहा हूँ जिनमें से आपके भी दोस्त होंगे, आपके भी जानकार होंगे। अगर किसी पत्रकार की भी भारत में किसी डिस्ट्रिक्ट में भी नौकरी गई है कोरोना की वजह से, they are welcome to get in touch with AAM Press. Platform हमारे पास है, पत्रकारिता का एक्सपीरियंस आपके पास है, तो अगर नौकरी चली गई तो क्या दुनिया रुक जाएगी? नहीं, नहीं रुकेगी। आपको इस वक्त दूसरी नौकरियाँ तो मिलने से रही, ये भी मैं समझता हूँ। जब तक आपको दूसरी नौकरी नहीं मिलती, आओ आम प्रेस के साथ काम करो, खाली मत बैठो। An idle mind is a devil's workshop. और यह भी हो सकता है कि एक बार ही आप आम प्रेस के साथ काम कर लोगे तो जिंदगी में आप दूसरी बार किसी और न्यूज़पेपर या टीवी चैनल के साथ काम नहीं करना चाहोगे। अब क्या होता है कि जब, जब इंसान की रोजी रोटी पर आ जाती है ना, दाल रोटी पर आ जाती है, नौकरी से पैसे मिलते हैं, पैसे, नौकरी चली जाती है, पैसे मिलने बंद हो जाते हैं, फिर आदमी फड़फड़ाता है, इंसान फड़फड़ाता है। It's not about आदमी या महिला। उस सिचुएशन में दो किस्म के लोग होते हैं। एक जो कहते हैं चैलेंज आया है, चैलेंज से निपटना है, आगे इस चैलेंज का सामना डट के करना है। और कुछ लोग होते हैं जो ये कहते हैं चैलेंज आ गया, हो नौकरी चलेगी, हो अब किसके तरफ उंगली पॉइंट करूं, सरकार की तरफ, कोरोना की तरफ, अखबार वालों की तरफ, टीवी चैनलों की तरफ जिन्होंने मेरी नौकरी से मुझे निकाला, किसकी तरफ उंगली पॉइंट करूं? उंगली पॉइंट करने से आपकी टेबल के ऊपर दाल, रोटी, चावल, अंडे नहीं आएंगे, ब्रेड नहीं आएगी, फल नहीं आएगा। तो फिंगर पॉइंटिंग से क्या होगा? अब आप इतने सारे दर्शक सुबह सुबह मुझे देख रहे हैं, अगर आप किसी ऐसे पत्रकार को जानते हैं जिसकी कोरोना की वजह से नौकरी छूटी है, उसको ये वीडियो भेज दो। Journalists, if you are watching this video, AaM Press TV, AaM Press TV at the rate gmail dot com, send me an email. We are looking for video journalists. We could also work with text journalists जो टेक्स्ट लिखते हैं। हम कर सकते हैं, हाँ, हम मानते हैं कि हम पिछले चार साल से एक वीडियो जर्नलिज्म का प्लेटफॉर्म है, लेकिन अगर आपको टेक्स्ट लिखना आता है और वीडियो बनाना नहीं आता, फिर भी आप हमारे साथ काम करने चाहते हैं, तो हम आपके एक्सपीरियंस को तवज्जो देंगे, इंपॉर्टेंस देंगे। हो सकता है आपकी वजह से आम प्रेस टेक्स्ट पोस्ट में भी आ जाए। हो सकता है हम आपको ये भी मौका दें कि चलो आज तक आपने कभी अ, वीडियो नहीं बनाया, अभी बन, अब बनाना शुरू कर दो, अब सीख लो। जब आंख खुले तब सवेरा। तो कभी भी, चाहे आप जर्नलिस्ट हैं या नहीं भी हैं, आप तो दर्शक हैं, मुझे नहीं पता आपकी प्रोफेशंस क्या हैं। Thank you Yusuf, नया फोन लिया ना, उस वजह से ये थोड़ा इंप्रूवमेंट हो गई है वीडियो क्वालिटी में। आप चाहे पत्रकार नहीं भी हैं, आपकी भी चाहे नौकरी चली गई है, आपकी भी चाहे नौकरी के पैसे कम हो गए हैं, हताश मत होइए, परेशान मत होइए, सॉल्यूशंस ढूंढिए। जब मेरे को कैंसर हुआ था ना, मैं भी बैठ के रोने रो सकता था, हाय मुझे क्यों हुआ कैंसर, मैंने क्या किया था, मेरे को क्यों हुआ कैंसर, मेरे साथ ही ऐसी चीजें क्यों होती हैं। नहीं, मैंने एक बार भी नहीं वो सवाल पूछा अपने आप को। मैंने ये पूछा और ये बोला अपने आप को, कैंसर हो गया, कोई बात नहीं, आगे चलो, उसके सॉल्यूशंस ढूंढो, कैंसर के साथ जीना सीखो। एक चुटकी में नहीं जा रहा कैंसर मेरा, कोरोना भी तो वैसा ही है, एक चुटकी में नहीं जा रहा ना, उसके साथ जीना सीखो।
वो इंसान सबसे बड़ा विनर होता है जो अडेप्टेबल होता है। लोगों की नौकरी, मुझे ऐसे दो लोग जानते हैं जिनकी नौकरियाँ चली गई हैं, लेकिन ना कभी भी सातवें आसमान में है। मैंने इन दोनों लोगों को आम प्रेस के साथ काम करने का सामने से फोन करके, पर्सनली जानते हैं मुझे ये लोग, सामने से फोन करके उनको अपॉर्चुनिटी दी, आओ आम प्रेस के साथ काम करो, लेकिन नहीं, नाक उनकी सातवें आसमान में है। वापस जवाब पता क्या है? रॉबिनहुड तुम बहुत रूखा बोलते हो, तुम बहुत तेज चलते हो। हाँ भाई मैं रूखा बोलता हूं, नौकरी तुम्हारी गई है मेरी नहीं, खाना तुम्हारा रुक रहा है मेरा नहीं, तकलीफ तुम्हें आ रही है मुझे नहीं। मैं तो चार साल से पुराना सेकंड हैंड फोन यूज करता था ना, अब आ गया ना नया फोन मेरे पास भी, नया फोन भी आ गया और आगे भी चल रहा हूं मैं तो। क्यों? क्योंकि जब मुझे पता था कि आम प्रेस रेवेन्यूज नहीं कमा रही तो मैं खर्चे नहीं करता था। शान से बोलता था कि सेकंड हैंड आईफोन यूज करता हूं, चार साल यूज किया है मैंने, आम प्रेस इसी से खड़ी हुई है, बेचा नहीं इसको जाके मैंने, अपने पास रखूंगा, शायद मेरी कब्र तक जाएगा या मेरी चिता में जलेगा ये। वैसे तो ना मेरी कब्र होगी ना मेरी चिता होगी, क्योंकि मैंने तो अपनी बॉडी जो है अपनी मृत्यु के बाद डोनेशन के लिए पहले ही दे चुका हूं, आंखें नहीं पूरी बॉडी। सो कभी हार नहीं माननी दर्शकों, कभी हार नहीं माननी, कुछ भी तकलीफ आ जाए जिंदगी में। सुबह सुबह जब मैं उठा, मैंने पहले एक वीडियो बनाया, उसका टाइटल आप देख रहे हो ना लाइव में, आपको पहले एडवांस में बता देता हूं। उसका टाइटल है गुजरात मॉडल पलटी, गुजरात मॉडल पलटी। ग्यारह बजे रिलीज करूंगा वो वीडियो, Dekh Lena आके। तीन मिनट बीस सेकंड का वीडियो है, Dekh Lena पूरा। अक्सर मैं नोटिस करता हूं दर्शक पूरा वीडियो देखते ही नहीं है। मेरे जो छोटे-छोटे वीडियोस आते हैं ना तीन-तीन मिनट के, उसमें असली पंच जो होता है ना वो एक मिनट के बाद बिल्डअप होना शुरू होता है। मैं क्लिक बेट नहीं करता, पहले ही पांच सेकंड में पता नहीं टैं टैं करता हूं, टैं टैं करता हूं। नहीं, मैं वैसा नहीं हूं, मेरे से नहीं होती ये गेम्स, मुझे नहीं आती ये गेम्स। मैं धीरे-धीरे अपने सब्जेक्ट को अनाउंस करता हूं, फिर उसको बिल्डअप करता हूं। एक डेढ़ दो मिनट के बाद मारता हूं खींच के जर्नलिस्टिक पंच। तो देख लिया करो मेरे पूरे वीडियोस, तीन सवा तीन साढ़े तीन मिनट से ज्यादा अक्सर नहीं होते मेरे वीडियोस। ये लाइव वीडियोस अलग बात है।
एक यहाँ पे अभी सुबह सुबह दर्शक आए हैं, विजय पूनिया नाम के, कहते हैं घंटा, तो बजा दिया मैंने तेरा भी घंटा। जा पतली गली में जाके ढूंढ ले अपने घंटा। साढ़े तीन सौ लोगों के आगे करा ली ना अपनी गंदी तूने, मेरे को क्या फर्क पड़ा। मैंने तो एक बटन दबाया, वन टू थ्री करके ब्लॉक और बैन किया और चल भाई आगे। जीतू आरी पूछ रहे हैं, good morning sir, where is your office sir in Mumbai? मेरा ऑफिस मुंबई में नहीं है, मेरा ऑफिस पता है कहाँ है? ये रहा मेरा ऑफिस, यहीं से चलती है AaM Press. Good morning Baldev Singh, कैसे हैं आप? Good things don't last longer but good things are easily not available, says Abbas. Good morning, good morning. Ram Ram ji, Rajesh Agarwal, कैसे हैं आप? तो कभी भी जिंदगी में हताश नहीं होना। अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, आप सब आम प्रेस के दर्शक हो ना, आम प्रेस को प्यार करते हो ना। अब मैं आपको एक सवाल पूछता हूं, इस वीडियो में मैंने आपको motivational थॉट्स दिए ना, पर क्या आपने इस लाइव वीडियो को लाइव के दौरान ही शेयर किया? 99% नहीं किया होगा। यहां मुझे लगता है कि आपकी एक अपॉर्चुनिटी है जो आप लूज करते हो। हर वीडियो में मेरे, हर वीडियो में मेरे या कोई करारा सवाल होगा, या कोई करारा जवाब होगा, या कोई motivational मैसेज होगा, या कोई inspirational मैसेज होगा। मौका आपके पास है, कर दिया करो शेयर, लाइव के दौरान ही शेयर कर दो ना, कितना बड़ा टाइम लगता है। जाने दो ना ये आवाजें। पैसे तो नहीं लेता यार मैं आपसे वीडियो बनाने के लिए, बनाता हूं ना, दिल से बनाता हूं ना आप सबके लिए वीडियो, तो ये आवाजें मेरी पहुंचने दो ना घर घर में। नहीं मुझे प्रधानमंत्री नहीं बनना, नहीं मुझे पॉलिटिशियन नहीं बनना, मैं ऐसा ही ठीक हूं, सबको शीशा दिखाता हूं मैं, ऐसा ही ठीक हूं। मुझे अपना स्किल पता है, मुझे अपनी औकात पता है, मैं पॉलिटिशियन नहीं बनना चाहता, लेकिन हां आप में से पॉलिटिशियंस जो बनना चाहते हैं मैं उनको इंस्पायर जरूर करना चाहता हूं। Thank you Harminder पाजी। अब देखो आप अभी देख लो, ये लो 445 लोग लाइव देख रहे हैं और ये 44 शेयर्स हुए हैं। क्यों नहीं करते आप शेयर? क्यों शर्माते हो आप शेयर करने से? ये लो देख लो, ये किधर आ गया, ये लो 44 शेयर्स हुए हैं। क्यों शर्माते हो आप लोग? क्यों नहीं जाने देते मेरी, मेरी आवाजें हर घर तक क्यों नहीं पहुंचाते? सुखपाल सिंह, सिंह जी आप रिटायर्ड हैं इंडियन आर्मी से, आपका स्वागत है, बहुत इज्जत करता हूं मैं।
इंडियन आर्मी की। और आप चलो आज दर्शकों को एक छोटा सा राज बताता हूं मेरा और डिफेंस फोर्सेस और आर्मी का। तेरह साल की उम्र थी, भारत में एक टेस्ट होता था उस वक्त आरआईएमसी के लिए, राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज। पूरे देश में से बहुत मुश्किल टेस्ट होता है, पूरे देश में से 25 बच्चे तेरह साल की उम्र में चुने जाते हैं। उन 25 बच्चों में से मैं भी था। मेरी रैंक 25 में से सात थी, सेवन। पूरी तैयारी हो गई, आरआईएमसी देहरादून में है, पूरी तैयारी हो गई। एक रात पहले शॉपिंग करके आ रहे थे, मुझे याद है अभी तक, खूब बारिश हो रही थी सड़कों पर। वो करियाने की स्टोर पे गए, बड़े से हमारे गुप्ता जी हैं वहां पे हमारे घर के पास, उन बड़ी सी लिस्ट आई थी, इतने सुइयां, इतने धागे, इस कलर के धागे, इस कलर के बटन, इस कलर के ये shoe polish, brown polish, black polish, पता नहीं क्या क्या, लंबी सी लिस्ट आई थी। सारी शॉपिंग करके हम लोग घर आ रहे थे और मां का दिल, फिर मां का दिल होता है, कहती नहीं मैं नहीं जाने दूंगी तुझे। मैं तेरह साल का था उस वक्त, मेरी डिसीजन, मेरी जिंदगी के डिसीजंस मैं नहीं लेता था, मेरे माताजी और पिताजी लेते थे। पर मुझे मन के अंदर ना, मेरे मन के अंदर एक रंजिश रह गई कि यार मुझे बहुत अच्छा मौका था मुझे इंडियन आर्मी ज्वाइन करने का। 25 में से सेवेंथ रैंक आई थी मेरी ऑल इंडिया। आरआईएमसी कंप्लीट करता, वहां से सीधा डायरेक्ट एंट्री एनडीए में होती है, एनडीए से सीधी डायरेक्ट एंट्री आईएमए में होती है देहरादून में। पर मैंने उस रंजिश को, उस डिसीजन को, अपने माँ बाप के डिसीजन को कि उन्होंने मुझे आर्मी नहीं ज्वाइन करने दी, मैंने इसका गम नहीं बनाया, मैंने इसमें से भी सोल्यूशन ढूंढा। पांच बजे उठता हूं, कैंसर का पेशेंट हूं, हीमोग्लोबिन आठ से भी कम है मेरा, ग्यारह बजे तक काम करता हूं, दिन में बारह से सोलह घंटे आज भी काम करता हूं मैं। क्यों? ये फौ, ये फौज का डिसिप्लिन इस किस्म का डिसिप्लिन होता है। मैं फौजी चाहे नहीं बना, लेकिन मैंने अपनी जिंदगी में फौज के हिसाब से डिसिप्लिन तो किया अपने आप को। इसको मैं कहता हूं कि चैलेंजेस आते हैं, आपको उनसे सॉल्यूशंस ढूंढने चाहिए। ये एक राज शायद मैंने आज तक कभी आम प्रेस पे कभी किसी को बताया भी नहीं होगा ऐसे लाइव वीडियो में, आज बता रहा हूं आपको। जब मैंने एक कमेंट पढ़ा आज कि मैं एक रिटायर्ड इंडियन आर्मी से हूं, तो मेरा दिल ना अंदर से गदगद करता है, काश मैं भी आरआईएमसी गया होता, काश मैं भी एनडीए गया होता, काश मैं भी आईएमए गया होता। लेकिन मेरी डेस्टिनी कुछ और थी, और जो मेरी डेस्टिनी है मैं जी रहा हूं। मुझे पता है, जैसे मैंने इसी वीडियो में कहा, मुझे पॉलिटिशियन नहीं बनना है। I am not interested in politics, but I am interested to show the शीशा। ये शीशा दिखाना चाहता हूं मैं सारे पॉलिटिशियंस को। बहुत सारे लोग यहां पे आते हैं, तुम 2014 से पहले कहां थे? अरे भाई 2014 में मैंने ये चैनल भी नहीं शुरू किया था।
तुम कांग्रेस की सरकार में सवाल नहीं पूछते थे, गलत प्रूव करके मुंह पे वीडियो दिखा सकता हूं कि मैं कांग्रेस की सरकार से भी वीडियो बना के मैं सवाल पूछता था। मुझे प्रूव करने की जरूरत नहीं है किसी को। बस आजकल देश में माहौल ऐसा बना दिया गया है, बस या आप इस पार हो या आप नारंगी हो या आप नारंगी नहीं हो। सारा खेल तो वो नारंगी और नॉट नारंगी का हो गया अब। और यही लिखवा लो मेरे से, भारत की डेमोक्रेसी जो है ना, बहुत स्ट्रांग इंस्टीट्यूशन है, लेकिन अब मैं आपको सामने से बता रहा हूं, डेमोक्रेसी की जो इंस्टीट्यूशंस है ना, जो इंस्टीट्यूशंस डेमोक्रेसी को बनाती हैं, वो लड़खड़ानी शुरू हो गई हैं। मेरा, मेरा अनुमान है ये। फिर मत कहना मैंने बताया नहीं आपको। भारत के कितने नेशनल न्यूज एंकर्स हैं जिन्होंने अमेरिका में ब्लैक लाइव्स मैटर के ऊपर अपने प्राइम टाइम पे एक शोज किए हैं। बस यहां पे जो टीआरपी के लिए कटाकट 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 करते रहते हैं। हाँ, कुछ भारत के ऐसे बॉलीवुड सेलिब्रिटीज भी हैं जो कभी भारत में हो, हो रहे अत्याचार के ऊपर कभी अपना मुंह नहीं खोलेंगे, लेकिन अमेरिका में ब्लैक लाइव्स मैटर के ऊपर बड़ी अंग्रेजी में ट्वीटें भी आ जाती है उनकी। जानते हो आप मैं किसकी बात कर रहा हूं? एक और इसी लाइव वीडियो में एक और चीज कहना चाहता हूं मैं सोनू सूद के बारे में। जानते हो ना आप सोनू सूद कौन है? एक्टर हैं, प्रोड्यूसर हैं, आजकल बड़े लाइमलाइट में हैं, मीडिया में हैं। सोनू सूद के ऊपर एक टिप्पणी करना चाहता हूं मैं, अपने विचार रखना चाहता हूं। Thank you for 464 live viewers में से 97 लोगों ने तो लाइव के दौरान शेयर कर दिया, आप सबका thank you. जो बाकी लोगों ने नहीं किया, कर दिया करो यार शेयर, ये आवाजें पहुंचने दो घर घर तक। सोनू सूद के ऊपर बात करता हूं मैं आज, या बोलो तो स्पेशल वीडियो ही बना दूं मैं सोनू सूद के ऊपर। क्या कहते हो आप? आपके कमेंट्स का इंतजार है, बताइए। इसी वीडियो में बताऊं सोनू सूद के बारे में या स्पेशल वीडियो ही सोनू सूद के ऊपर बना दूं? बताइए, आपके कमेंट्स का इंतजार है। Thank you Arshad, good morning mister Khan. अच्छा, एक और चीज मैं आपको बताना चाहता हूं जब तक आपके कमेंट्स आएंगे, कि जो टॉप फैन के बैज होते हैं ना, ये मैं नहीं देता हूं। जितनी आप कमेंटिंग करते हैं AaM Press के ऊपर, फेसबुक के कुछ एल्गोरिथम्स हैं, वो फेसबुक के एल्गोरिथम्स आपके कितने कमेंट्स आते हैं, कितने शेयर्स होते हैं, उस हिसाब से आपको टॉप फैन बैज दिया जाता है। मैं नहीं देता। लोग मुझे thank you message भेजते हैं, सर thank you.
अब सुखपाल सिंह जी कह रहे हैं यस बना दो, स्पेशल वीडियो बना दो। कोई कह रहा है इस वीडियो में बना दो, अभी बता दो सेज तमजीद खान। तो ये जो सोनू सूद की चर्चा तो अभी बाद में करेंगे, अब ये टॉप फैन की चर्चा कर लेते हैं। टॉप फैन जो होता है ना, वो मैं नहीं किसी को बैज देता, आपके जितने शेयर्स होते हैं ना उससे आपको टॉप फैन बैज मिलता है। जीवन, ये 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 देखिए अब आप जीवन प्रकाश सोलंकी ये कहते हैं सेपरेट वीडियो बनाओ। अब देखो, अब एक टॉप फैन आए, अभी देखना देखना आप सब देखना अपनी स्क्रीन पे कौन आया, Prakash Muller, make separate video, he deserves it, make a separate video for Sonu Sood please, Shabir Chambel. ये दो, ये दो कमेंट्स आए। अब मेरी नजरों में प्रकाश मुलर क्यों आए? क्योंकि इनके साथ में ऑटोमेटिकली टॉप फैन लिखा हुआ आता है। मुझे पता है ये बहुत पुराने दर्शक हैं, मुझे पता है ये आम प्रेस के वीडियो शेयर करते हैं, अपने विचार मेरे साथ शेयर करते हैं, मेरे से संपर्क में है प्रकाश। पर जैसे ही मैंने इनका टॉप फैन का देखा, अब आप भी टॉप फैन बनना चाहते हैं तो शेयर किया करो वीडियो। तो अब तो मैं प्रकाश की बात मानूंगा। प्रकाश कह रहे हैं कि सेपरेट वीडियो बनाओ सोनू सूद के ऊपर, तो मैं बनाऊंगा अब। क्यों? क्योंकि टॉप फैन प्रकाश ने बोल दिया मुझे, जो इतनी शेयरिंग करते हैं ना प्रकाश मुलर, उनका मैसेज देख लिया मैंने। चलो आगे चले। अब मैं आपसे आप अब थोड़ा सा थक भी गया हूं, एक मिनट थोड़ी सी ब्रेक ले लूं, पानी पी लूं। ये लो, फिर अब यहां पे लोग कहेंगे अरे सर ये तो दारू की बोतल है, अरे सर ये तो वाइन की बोतल है, अरे सर ये तो ये है। लोग फोकस ही नहीं रखते किसी जो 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 आपको नीचे खींचना चाहते हैं ना, वो ये कहेंगे अरे रॉबिनहुड तुम वाइन पीते हो, अरे रॉबिनहुड तुम दारू पीते हो। वो नीचे खींचने वाले ऐसे लोग होते हैं जो इस किस्म के कमेंट करते हैं। जो प्यार करने वाले लोग होते हैं ना, उनको पता क्या नजर आता है? उनको नजर आता है रॉबिनहुड कांच की बोतल से पानी पीते हो, प्लास्टिक से नहीं पीते, बहुत अच्छा करते हो। हरे रंग की बोतल से पानी पीते हो, वाह, इसमें तो हरे रंग की सनलाइट जब आती होगी तो हरे रंग का आ, इसके अंदर क्या कहते हैं, वो हरे रंग की वजह से पानी की प्रॉपर्टीज भी चेंज हो जाती हैं। जो प्यार करते हैं उनको ये नजर आता है, कांच नजर आता है। जो टांग खींचना चाहते हैं उनको वाइन और दारू नजर आती है। अगर मैं वाइन और दारू पीता भी हूं अगर अगर तो कौन सा गुनाह करता हूं? गुजरात में थोड़ी रहता हूं मैं। और जितने गुजराती यहां पे देख रहे हैं, जिनके दोस्त हैं गुजरात में, वो भी बता दो, क्या नहीं मिलती क्या दारू और वाइन गुजरात में? खोल दो कच्चे चिट्ठी आज यहां कमेंटिंग में खोल दो कच्चे चिट्ठी और साथ में शेयर कर देना मैसेज, ये पहुंच जाएगा घूमता घूमता गुजरात के चीफ मिनिस्टर के पास भी और गुजरात के पुराने चीफ मिनिस्टर के पास भी, जो आजकल पता नहीं कहां पे हैं, पर चलो पकौड़े तलने में बिजी होंगे कहीं पे।
हाँ, ये, ये, ये देखो, ये देखो, अभी विशाल कथूरिया का कमेंट आया, कहते हैं किसी को क्या लेना देना, अगर पीते भी हो तो अपने लिए पीते हो। ये बैलेंस्ड कमेंट है। Arshad Rajput top fan, immediately मेरे नजर में आ जाता है टॉप फैन बैच। क्यों? क्योंकि ये शेयर करते हैं हमारे वीडियोस। सर क्लोरोप्लास्ट बोलते हैं उसकी प्रॉपर्टीज को, जो ये, अ, सनलाइट आती है ना ग्रीन कलर की बॉटल में, उसको क्लोरोप्लास्ट बोलते हैं। और ये बताऊं ये बॉटल कहां से आई? ये बॉटल कम से कम तीन साल पुरानी है। ये AaM Press के ही एक दर्शक हैं, उन, उनसे बहुत प्यार हो गया, वो खास मुझे मलेशिया से मिलने आए, मेरे घर पर आए, मैंने इनवाइट किया उनको। जब वो आए तो वो अपनी तरफ से प्यार से एक, अ, वाइन की बॉटल मेरे लिए गिफ्ट में ले आए। अब रेड वाइन है और मैं रेड वाइन पीता हूं क्योंकि मेरे खून के लिए अच्छी है, क्या गुनाह कर दिया मैंने? पर मैं ये बॉटल नहीं फेंकता क्योंकि जब जब मैं इस बॉटल को देखता हूं मुझे उस प्यारे से दर्शक की याद आ जाती है। अब तरुण सूद देखो, एक टॉप फैन है, कहते हैं we are not interested in listening about wine and दारू। Tarun Sood, this is not about wine and दारू। आपको क्या नजर आ रहा है वाइन एंड दारू? मैं आपको क्या बता रहा हूं, वो प्यारे से दर्शक की एफर्ट दिखा रहा हूं मैं आपको, उसका स्नेह दिखा रहा हूं, उसका प्यार दिखा रहा हूं जो वो अपने, अपने मन से लेके आए थे ये बॉटल। आप कहते हो we are not interested in listening about wine and दारू। आपको क्या नजर आ रहा है? आपके लिए मछली की आंख इस वीडियो में क्या है, ये आपकी आंखें बताएंगी, आपका दिमाग बताएगा, मेरा नहीं। हो आप भी टॉप फैन हो तरुण सूद। चलो आगे चलें। हाँ सर, मैंने पहले भी आपको इस बॉटल से पीते देखा है, सेज अरिंदम घोष। तो अच्छा, अब ये, ये देखो, ये आए एक अंकु चक, अंकु चौहान, तेको नशा हो गया है। अरे बे तेको, अबे तेको नहीं, तेरे को। और मां बाप ने तुझे आप तो बोलना सिखाया नहीं होगा अंकु चौहान, है ना? तो तू तेको बोलेगा और तेको में भी मैं गलती ढूंढ दूंगा, फिर तेरी सात सौ लोगों के आगे तेरी टांग खींचूंगा, फिर सात सौ लोग हंस, हंस रहे होंगे तेरे पे, खिल्ली तो अपनी उड़वा रहा होगा। बेटा मुझे नशा हो नहीं गया है, मुझे बिन पिए ही चढ़ी रहती है। बोल देना जाके अपने तेको वाले बाप को जिसने तेरे को तेको बोलना सिखाया है। <laughs> जवाब देने आने चाहिए। जब आपके मन में खोट नहीं होता ना, जब आपके मन, अब मुझे अंकु चौहान से मैं नफरत थोड़ी करता हूं, टांग उसने मेरे को तेको बोला, मैंने उसकी टांग खींच दी, इसका मतलब है कि मैं अंकु चौहान से नफरत करना शुरू कर दूंगा? नहीं, दुनिया नफरत से नहीं चलती। कोई गलती करता है, आप उस ग-, उसको गलती सुधारने का मौका दो, आप उसको एक्सप्लेन करो कि उसने गलती करी है। पर इसका मतलब ये नहीं है कि मैं अंकु चौहान की जिसकी मैंने, अ, टांग खींची है मैं उससे नफरत करता हूं। दुनिया नफरत से नहीं चलती दोस्तों, दुनिया प्यार से चलती है, दुनिया स्नेह से चलती है, दुनिया हमदर्दी से चलती है, दुनिया ह्यूमैनिटी से चलती है। पाप से नफरत करो, पापी से नहीं। Thank you Vishal Kathuria, New Zealand से देख रहे हैं। अब ये एक और आए हैं, रहमान किन्नी गोली, कह रहे हैं बकवास बंद करो। अबे दो टके के पकौड़े, तेरे कलपटी पे किसी, तेरे, तेरे यहाँ पे कलपटी पे किसी ने वो, वो थोड़ी रख दी है कि तू यहाँ आके वीडियो देख और फिर यहाँ आके कमेंट कर बकवास बंद करो। क्यों अपना डेटा खराब कर रहा है, अपने मन का चैन भी खराब कर रहा है। मुझे तो मौका चाहिए होता है तेरे जैसों की पतलून का नाड़ा खींचने के लिए। नीचे खींच रहा हूं मैं लाइव वीडियो में तेरा नाड़ा नाड़ा। किंगोली साहब, नफरत मैं आपसे भी नहीं करता, लेकिन अब अटेंशन लेने के लिए जब आप ऐसे कमेंट करते हो ना मेरे लाइव वीडियो में कि बका, बकवास बंद करो, बुरा मत मानना किंगोली साहब, किन्नी गोली साहब, कितनी गोलियां आपकी वो तो पता नहीं, बाकी दुनिया की तो दो होती हैं, आपकी पता नहीं कितनी है। खींच ली ना टांग तेरी, निकाल दिया ना नाड़ा नीचे। नफरत फिर भी नहीं करता मैं आपसे, गाली तो नहीं दे रहा आपको मैं, माँ की, बहन की। अब इतने बड़े बड़े भारत के वो, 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 वो वाली गेम के ना जिसमें ऐसे करके बॉल फेंकी जाती है, तीन विकेटें होती हैं, उसके भी कप्तान होते हैं, कप्तानों की शादियां भी होती हैं, शादियों में उनकी फिर बीवी, बीवियां जो होती हैं वो बहुत बड़े बड़े कुछ एक्टर भी होते हैं, नाम नहीं ले रहा मैं। वो ऐसे ऐसे, अ, अ, नेट, वो वेब सीरीज भी प्रोड्यूस करती हैं उनकी कंपनियां, जिसमें हर दूसरे सेंटेंस में मादर, बहन, चू, ऐसे ऐसे शब्द यूज किए जाते हैं। बहुत चलती हैं वो सीरीज, बड़े उसके क्रिटिकली एक्लेम्ड व्यूज आते हैं, अरे बड़ी अच्छी सीरीज है, मैंने भी देखी नौ सीजन की सीरीज, क्या नाम था उसका, पाताल लोक। हर सेंटेंस में, हर दूसरे सेंटेंस में मां की गाली या बहन की गाली। कई बार तो मैं सोचता हूं यार, ये बाप की गाली और भाई की गाली क्यों नहीं बनी आज तक। आरिफ क्या करूं यार, कह रहे, आरिफ कह रहे हैं सर गोलियों पर आपने हंसी दिला दी। अब तो वापस नहीं आएगा रहमान किन्नी गोली का कमेंट। कर दे यार कमेंट, मैं नफरत तेरे से फिर भी नहीं करता। तू कहता ना मैं बकवास कर रहा हूं, मैं तो नहीं तेरे घर आया तेरे को कहने के लिए ओए नींद से उठ किन्नी गोली, उठ आके मेरा वीडियो देख। मैंने तो नहीं कहा तेरे को, किसी दर्शक ने तो नहीं कहा।
एनीवे, जहीर अब्बास कह रहे हैं आप टॉपिक पे रिटर्न आइए प्लीज। सर टॉपिक ही यही है, टॉपिक ये है कि डिट्रैक्टर्स से कैसे जवाब दिया जाता है, डिट्रैक्टर्स को, टांग खींचने वालों को बिना गाली दिए कैसे जवाब दिया जाता है। ये सबसे बड़ा टॉपिक है इस वीडियो का। लेकिन आपको फिर से याद दिला दूं, 11 बजे एक वीडियो रिलीज करूंगा, गुजरात मॉडल पलटी, Dekh Lena और शेयर कर देना। हाँ दे दी मेडिसिन लियाकत अली, क्या वो फिर से आ गया, फिर से आ गया। ए, इसकी, इसकी ना, इसकी, इसकी शांति नहीं पड़ रही, इसकी बेचारी आत्मा भटक रही है, फिर से कॉपी पेस्ट करके आ गया किन्नी गोली। भाई अब जनता ना तेरी सोच रही है कि तेरी कितनी गोलियां हैं, गोटियां कितनी हैं तेरी, किन्नी गोली। अब तू जान और तेरी गोलियां जाने, हम तो आगे चलेंगे भाई। लिखता रहे, बकवास बंद करो, लिखता रहे। मेरे, मेरे डैडी का क्या जा रहा है? मैंने तो ऑडियंस को इंस्पायर कर दिया कि तेरे जैसे कितनी गोली वालों को कैसे जवाब दिया जाता है। मनजिंदर सिंह गिल, बात हुई थी आपसे। वीर जी गोली मारो, कहते हैं गोली मारो इनको, क्यों कुत्ते के मुंह लगते हो? ना ना, इन्हों सिखाना है, लोगों ਨੂੰ ਦੂਜਿਆਂ ਨੂੰ इनकरेज करना है। पता है हमारे स्कूलों में जब कोई हमें गाली देता है या हमें धक्का देता है कोई, तो हमें उससे डील करना अच्छी तरह नहीं सिखाया जाता। जब मुझे कोई माँ बहन की गाली देता है ना, मैं उसको स्क्रीनशॉट वापस बनाता हूं या उसका करारे जवाब के वीडियोस बनाता हूं, मैं हंसाता हूं आप लोगों को। उसका मकसद पता है उस मेरा क्या होता है उसके पीछे? मेरा मकसद होता है कि जो लोग ये वीडियोस देख रहे हैं या स्क्रीनशॉट्स देख रहे हैं उनको समझ में आ जाए कि कोई आपको गाली देगा तो उसको बिना गाली दिए कैसे जवाब दिया जाना चाहिए। परेश देवानी कहते हैं so aggressive in morning. Paresh आप ऐसा करो, आप ना वो टीवी खोलो, आप वो स्पिरिचुअलिटी वाला चैनल देखो, हैं, आपके लिए वही ठीक है। आपको जो अग्रेशन लग रहा है ना, वो मेरे लिए अग्रेशन नहीं है, मेरे लिए रोज की बात है। You think I am angry Paresh? No, I am not angry. I am trying to wake up sleeping souls like you who think this is aggression. This is not aggression, this is reality my dear friend. Top fan एक बीच में आए थे, क्या नाम था इनका? आ, सर हाथी सीधा चलता है, कुत्ते भौंकते हैं, अरशद राजपूत। चलो अब वो किन्नी गोली को बेचारे को टेंशन हो रही है। एक तिवाड़ी जी भी आ गए हैं, वो भी बकवास मत कर वाले कमेंट। वो किन्नी गोली के लगता है मुसेरे या चचेरे भाई होंगे, इनको आ, इनकी गोलियां अभी गिनने के लिए टाइम देना चाहिए हम सबको कि इनके कितनी गोलियां हैं, गोटियां कितनी हैं इनकी, हैं। तो इनको टाइम देते हैं और सब ठाके मार के हंसते हैं और एक दूसरे को प्यार भेजते हैं और एक दूसरे को ये मैसेज भेजते हैं, अपना ख्याल रखना, कोरोना चुटकी मार के नहीं जाने वाला, आपकी जान की हिफाजत, आपकी फैमिली की जान की हिफाजत आपके हाथ में है अभी, उसको लाइटली मत लेना। बिना मास्क पहने घर से नहीं निकलना, हैंड सैनिटाइजर अच्छी तरह यूज करना, ऐसे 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 ऐसे। मैंने तो एक चश्मा भी ले रखा है, वो ये पड़ा दिखाता हूं आपको, ये देखो, मैं बाहर जाता हूं ना घर से तो मैं अपने चश्मे के ऊपर ये चश्मा पहन के जाता हूं ताकि किसी का स्पिट गलती से भी या थूक जो होती है वो गलती से आंख में भी ना चली जाए, मास्क मुंह में ना जाए, नाक में ना जाए, तो आंख में भी तो जा सकती है। मुझे नहीं समझ में आया कि सरकार ने इतने पैसे खर्चे हैं कोरोना की एडवर्टाइजिंग करने में। जब फोन करो किसी को एक महीने की वो एक मिनट की वो पहले तो वो कहानी सुननी पड़ती है, पर किसी ने आज तक ये नहीं सोचा कि अगर नाक और मुंह में, मुंह से थूक जा सकती है या नाक से किसी की थूक आप इनहेल कर सकते हैं तो आंख से भी तो जा सकती है। हाँ, स्टोन हैमर का देखो कितना बढ़िया कमेंट आया, कहते हैं सर किन्नी गोली को गोटियां एक ही है, बच्चा होगा। <laughs> तो ये ऐसी चीजें, अब लोग मुझे पूछते हैं तूने भारत के लिए क्या किया, मुझे इस तूने आज तक भारत के लिए किया ही क्या है। मुझे इस मामले में ना शाहरुख खान बड़े अच्छे लगते हैं, जो उन्होंने करना होता है ना वो चुपचाप कर देते हैं, उसका डंका नहीं बजाते, मैंने ये किया, मैंने वो किया, मैंने ऐसे किया, मैंने वैसे किया, डंका नहीं बजाते। ये चश्मे मैंने अपने लिए भी खरीदे और मैंने बहुत सारे लोगों को अपनी तरफ से चश्मे दिए भी हैं कि आप बच के चलो, पर मैं डंका नहीं बजा रहा कि मैंने इतने करोड़ों रुपए की डोनेशन करी, मैंने इतने लाखों हजारों के चश्मे बांटे, नहीं, कोई जरूरत नहीं है मुझे करने की ये। I don't need to prove to anyone what I have done and what I have not done. बेचारे किन्नी गोली की तड़पती आत्मा यार परेशान हो रही है। अब मैं वीडियो बंद करता हूँ, उसको देखना है जाके, वो वीडियो बंद होगा ना फिर वो जाके चेक करेगा कि उसकी कितनी गोलियां हैं। तो इसी बात पे जय जनता, ठोको शेयर, ठोको शेयर। 11 बजे गुजरात मॉडल पलटी का वीडियो आएगा, Dekh Lena और शेयर कर देना। चलो, enjoy yourself and have a lovely day. Rakesh Parwal पूछ रहे हैं ब्रेकफास्ट में क्या है आज? अ, अ, राकेश, ब्रेकफास्ट में पहले तो एक सेब अभी खाऊंगा मैं वीडियो ख़त्म होने के बाद, और उसके बाद टू बी वेरी ऑनेस्ट आज का ब्रेकफास्ट मैंने प्लानिंग नहीं करी है, मैडम ने करी है, तो उनको पता होगा आज का ब्रेकफास्ट क्या है, क्योंकि प्लानिंग तो हमारी एक दिन पहले हो जाती है कि अगले दिन ब्रेकफास्ट में क्या खाना है। तो आज की प्लानिंग uh, मैंने नहीं की है तो मेरे को पता नहीं है, but thank you for asking. Stay blessed, stay safe and wear a chashma like this on top of your eyes और even on top of your चश्मा। मुझे तो लगता है कि मुझे अपने कुछ अगले वीडियोस ना मेरे को इसी तरह बनाने चाहिए, ताकि इसी तरह से आ, ये देखो, ये आए कि विशाल शर्मा जी आए, भारत जिंदाबाद, मोदी जिंदाबाद। अरे ये मोदी जिंदाबाद नारा लगाने के प्लेटफॉर्म नहीं है, ना ही राहुल गांधी को जिंदाबाद करने का प्लेटफॉर्म है। अब ये अपनी दो दो रुपए की ट्वीट गिरी और कमेंट गिरी ना, अपने नाली की गैस में जाके कर, यहां मत कर विशाल शर्मा। चलो take care, God bless. Sir मेरे कमेंट्स का आंसर दे देना, कहते हैं नितिन गौतम। नितिन नहीं दूंगा, पता है कितने कमेंट्स आए हैं इस वीडियो में। आप मेरे से संपर्क करना चाहते हैं, मैंने रास्ते खोल रखे हैं, आप लोग फॉलो नहीं करते। मैं अब इस वीडियो को खत्म होने के बाद नितिन गौतम का वो वाला कमेंट ढूंढूंगा जिसमें आपने सवाल पूछा है। नहीं, मेरे पास नहीं है इतना टाइम। रास्ते खोल रखे हैं ना मैंने आपको मेरे से संपर्क करने के लिए, आप वो रास्ते फॉलो नहीं करते। आप मुझे उस तरह से संपर्क नहीं करते जिस तरह से मैं कहता हूं सौ परसेंट जवाब दूंगा। फिर आप कहते हो thank you Gurmeet पाजी, नवा फोन है सर, परसों ही लिया जी, ठीक ठाक है। ते take care people, take care, stay blessed. हाँ जी अमन गौतम जी, ये अंधभक्त हैं, क्या करें इनका। चलो हाँ, अब ये देखो लास्ट कमेंट पढ़ रहा हूं मैं गोपी का। गोपी के वेलू सर, गोदी Goli Tiwari gang are in paid role at rupees two और three paid from unauditable PM care fund, let them earn something at least. <laughs> पता नहीं भाई पीएम केयर फंड से पे होते हैं या कहाँ से पे होते हैं, तो वो पीएम केयर फंड वाले ही जाने और गोली और तिवाड़ी गैंग वाले ही जाने, लेकिन keep smiling, stay happy, stay blessed. ग्यारह बजे Dekh Lena गुजरात मॉडल पलटी, शेयर कर देना। Bye bye.